नमस्कार। मैरिड लाइफ में तालमेल कैसे बैठाएं, मैरिड लाइफ को कैसे अच्छी चलाएं। बहुत बहस होती है, बहुत लड़ बहुत लड़ाई होती है और बहुत झगड़ा होता है, उसको कैसे मेंटेन करें। एक संत ने एक व्यक्ति को ऐसे उदाहरण से समझा दिया ना कि कैसे मैरिड लाइफ को अच्छी चलानी चाहिए। संत ने एक अच्छा एग्जाम्पल देके उसने तीन बातें उस व्यक्ति को बताई थी: धैर्य रखना, समझदारी रखना और जीवन साथी की बात सुनकर फिर प्रतिक्रिया देना। तो आखिर उस व्यक्ति की जिज्ञासा कैसे शांत की, एक छोटी सी स्टोरी है, आप देखिए। एक बार एक व्यक्ति एक संत के पास जाता है और संत को बोलता है कि गुरुदेव, मैं बहुत परेशान हूं, मेरी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चल रही, हम दोनों के बीच में खूब लड़ाई झगड़ा होता है, खूब बहस होती है, आखिर मैं अपने लाइफ से परेशान हो गया हूं, मैं अपनी पत्नी से परेशान हो गया हूं, हमारी अच्छी लाइफ कैसे चला। तो उस संत ने कहा कि बैठो। संत ने अपने पत्नी को आवाज लगाई कि लालटेन जला के लेके आना, बड़ी दोपहरी में, और यह आवाज लगाई, दिन का समय था। तो उस व्यक्ति ने सोचा कि यार दिन में लालटेन लेके आना कैसे। तो उसकी पत्नी, संत की पत्नी, लालटेन जलाकर लाकर अपने पति के पास में रखकर चली गई। फिर थोड़ी देर बाद उस संत ने वापस आवाज लगाई कि घर में मेहमान आए हैं, थोड़ा मीठा लेकर आना। तो संत की पत्नी वापस आती है और कुछ नमकीन लेकर रखती है उस व्यक्ति के सामने, संत के सामने। वो व्यक्ति सोचता है यार ये क्या हो क्या रहा है। तो उस व्यक्ति ने उस संत से पूछा कि हे गुरुदेव, आपने भरी दोपहरी में लालटेन मंगाई, वो भी जलाकर, इसका क्या मतलब है? और आपने आपकी पत्नी से कहा कि कुछ मीठा लेके आना और आपकी पत्नी कुछ नमकीन लेके आई, इसका क्या मतलब है? तो उस संत ने कहा कि तुम्हारे जीवन का जवाब यही है। मैंने अपने पत्नी को कहा कि मीठा लेके आना, पत्नी नमकीन लेके आई। तो हो सकता है कि घर में मीठा ना हो, इसलिए पत्नी नमकीन लेके आई हो। मैं चाहता था तो पत्नी से बहस भी कर सकता था कि जब मैंने तुमको मीठा लेके आने के लिए बोला था और तुम नमकीन क्यों लेके आई। यह भी तो हो सकता है कि घर में मीठा खत्म हो गया हो तो पत्नी नमकीन लेके आ गई हो। और पत्नी, जब मैंने लालटेन मंगाई तो पत्नी ने यह भी तो सोचा हो कि नहीं, उनको कुछ विशेष काम होगा, इसीलिए वो लालटेन जला कर लेके आई। पत्नी चाहती थी तो मुझसे बहस कर सकती थी, मुझको पूछ सकती थी कि इतनी भरी दोपहरी में आप लालटेन क्यों मंगा रहे हो, लेकिन पत्नी ने नहीं पूछा। उसने उस उन्होंने कहा कि लालटेन लेके आओ और पत्नी लालटेन लेके आ गई।
तो उस व्यक्ति समझ गया। तो संत ने कहा कि अगर जीवन को पति पत्नी के बीच में अच्छा चलाना है ना, तो पहले एक दूसरे की बात समझे और फिर प्रतिक्रिया दें। धैर्य रखें, समझ रखें, तभी ये जीवन तालमेल से चलेगा। अगर आपने बिना सोचे समझे किसी बात पर बहस की तो लड़ाई तो चालू होना ही है। जब जीवन साथी एक दूसरे से कोई बात कहे ना, तो प्रतिक्रिया बाद में दे, पहले उनकी बात समझे। आपके बीच में कोई छोटी मोटी बात होती है तो धैर्य रखें, तुरंत प्रतिक्रिया न दे। आज के टाइम में पति पत्नी तुरंत प्रतिक्रिया देते हैं, वहां क्यों जा रहे हो, ऐसा क्यों हो रहा और ऐसा क्यों हुआ, बात की क्या बात है उसको नहीं समझते हैं, पहले ही प्रतिक्रिया देते हैं और वो लड़ाई झगड़े का कारण बनता है। तो पति पत्नी के बीच में तालमेल बिठाना है, अच्छी मैरिड लाइफ चलानी है तो धैर्य रखें, समझ रखें और कोई भी फैसला ले उससे पहले प्रतिक्रिया न दें, उस बात को समझें कि आखिर क्या बात हो रही है और फिर प्रतिक्रिया दें, तो आपकी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी चलेगी।